हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे हिंदी और अंग्रेजी में फ्रूट्स नेम, मतलब फलों के नाम एपल एपल को हिंदी में सेब कहते हैं एप्रिकोट, एप्रिकोट को हिंदी में खुबानी कहते हैं बनाना, बनाना को हिंदी में केला कहते हैं ब्लैक करंट, ब्लैक करंट को हिंदी में फाल सेप कहते हैं ब्लैक बैरी ब्लैक बैरी को हिंदी में जामुन कहते हैं ब्लूबैरी ब्लूबैरी को हिंदी में नील बदरी कहते हैं कोकोनट कोकोनट तो आपने देखा ही होगा कोकोनट को हिंदी में नारियल कहते हैं कस्टर्ड एपल को हिंदी में शरीफा कहा जाता है डेट को हिंदी में खजूर कहते हैं ये बहुत मीठा होता है फिग को हिंदी में अंजीर कहते हैं गूसबेरी को हिंदी में आवला कहते हैं ग्रेप्स ग्रेप्स तो आप सभी ने देखे ही होंगे ग्रेप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं गुवावा को हिंदी में अमरूत कहते हैं जैक फ्रूट जैक फ्रूट को हिंदी में कटहल कहते हैं इसे हम सबजी की तरह भी पका कर खाते हैं लैमन या लाइम लैमन को हिंदी में नीमबू कहते हैं ये बहुत खट्टा होता है लीची लीची को हिंदी में भी लीची कहा जाता है मैंगो मैंगो को फलू का राजा कहा जाता है और इसे हिंदी में हम आम के नाम से जानते हैं मलबैरी मलबैरी को हिंदी में शेहतूत कहते हैं मस्क मैलन मस्क मैलन को हिंदी में खर्बूजा कहते है ओरेंज ओरेंज को हिंदी में संत्रा कहा जाता है पपाया पपाया को हिंदी में पपीता कहते है पीच पीच को हिंदी में आडू कहते हैं पियर पियर को हिंदी में नाशपाती कहते हैं पाइनेपल पाइनेपल को हिंदी में अनानास कहा जाता है प्लम प्लम को हिंदी में बेर या आलू बुखारा कहते हैं पॉमेग्रेनेट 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 को हिंदी में अनार कहते हैं इसमें लाल लाल दाने होते हैं नेसबैरी Nesberry को हिंदी में चीकू कहते है Starfruit Starfruit को हिंदी में कमरक कहते है इसे हम Starfruit इसी लिए कहते है क्योंकि जब हम इसे कट करते है तो इसका शेप Star जैसा हो जाता है स्वीट लाइम स्वीट लाइम को हिंदी में मौसम भी कहते हैं टैमरिंड टैमरिंड को हिंदी में इमली कहते है ये बहुत खटी होती है वाटर चैसनट वाटर चैसनट को हिंदी में सिंघाडा कहते है वाटर मैलन वाटर मैलन को हिंदी में तरबूज कहते है वाटर चैसनट को हिंदी में तरबूज कहते है